हिंदी सिनेमा के मशहूर खलनायक स्वर्गीय अमरीश पुरी आज किसी भी परिचय के मोहताज नहीं है। अगर गब्बर के बाद कोई खलनायक है तो वो है मोगेम्बो। अमरीश पुरी के अंदर ऐसी अद्भुत क्षमता थी कि वह जिस भी रोल को करते थे वो सार्थक हो उठता था। अगर आपने उन्हें मिस्टर इंडिया के मोगेम्बो के रोल में देखकर उनसे नफरत की है तो वहीं दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे में सिमरन के पिता का रोल करके उन्होंने सबके दिलों को छू लिया। अमरीश पुरी हर किरदार में फिट होने वाले एक आदर्श अभिनेता थे। एक पिता, दोस्त, विलेन, तीनों ही किरदार में उनकी पकड़ बहुत अच्छी थी। यही बात उन्हें एक महान कलाकार बनाती थी। हिंदी सिनेमा इस महान अभिनेता के बिना शायद अधूरा ही रहता। अमरीश पुरी ने अभिनय कला का एक दमदार परिचय दिया और हिंदी कला जगत में अपना मुकाम स्थापित किया। अगर पारिवारिक पृष्ठभूमि की बात करें तो अमरीश पुरी का जन्म 22 जून 1932 को पंजाब में हुआ। इनके पिता का नाम लाला निहाल सिंह और इनकी मां का नाम वेद कौर था। इनके चार भाई बहन और थे, चमनपुरी, मदनपुरी और बड़ी बहन चंद्रकांता और सबसे छोटे थे भाई हरीशपुरी। अमरीश पुरी ने अपनी शुरुआती पढ़ाई पंजाब से की। इसके बाद वो शिमला चले गए। शिमला के बीएम कॉलेज से पढ़ाई करने के बाद उन्होंने अभिनय की दुनिया में कदम रखा। शुरुआत में वो रंगमंच से जुड़े और उसके बाद में उन्होंने फिल्मों का रुख किया। उन्हें रंगमंच में बहुत ज़्यादा लगाव था। एक समय ऐसा था जब अटल बिहारी वाजपेयी और इंदिरा गांधी जैसी हस्ती उनके नाटकों को देखने आया करती थी। पद्म विभूषण रंगकर्मी अब्राहम अलकाजी से 1961 में हुई ऐतिहासिक मुलाकात ने उनके जीवन की दिशा बदल दी। उसके बाद वो भारतीय रंगमंच के प्रख्यात कलाकार बन गए। चलिए आपको कुछ ऐसी मूवियाँ बताते हैं जिनमें अमरीश पुरी अगर ना हो तो उन मूवियों की कल्पना भी नहीं की जा सकती है, जिनमें प्रमुख नाम है करण अर्जुन, राम लखन, घातक, घायल, दामिनी, जीत, गदर, मिस्टर इंडिया जैसी फिल्में। इन फिल्मों में अगर अमरीश पुरी ना होते तो इन फिल्मों में बिल्कुल भी वजन ना होता। अमरीश पुरी की वाइफ का नाम था उर्मिला दिवेकर। चलिए अब आपको बताते हैं अमरीश और उर्मिला की लव कहानी यानी कि प्रेम कहानी क्या है। तो दोस्तों यहाँ पे कहानी चालू होती है एक इंश्योरेंस कंपनी से, जहाँ पे अमरीश पुरी जॉब कर रहे थे। इसी के संग पार्ट टाइम में वो थिएटर में भी काम किया करते थे। यहाँ पे उर्मिला भी जॉब किया करती थी। बातों से चालू हुआ ये किस्सा मुलाकातों पे जा ठहरा। उर्मिला ने कभी भी सिनेमा या थिएटर की तरफ रुख तो नहीं किया, लेकिन थिएटर में अमरीश को काम करते देखना उन्हें काफी अच्छा लगता था। दोनों के बीच में प्यार इतना गहरा हो गया कि सात जन्मों तक साथ में रहने की, जीने मरने की कस्में खाने लगे। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत यहाँ पे परिवार की आई। उर्मिला एक साउथ इंडियन परिवार से आती थी और अमरीश ठहरे ठेठ पंजाबी। दोनों के ही परिवार वाले इस विवाह से खुश नहीं थे, लेकिन बाद में इन दोनों ने दोनों परिवारों को जा जा के समझाया। ये कहानी बिल्कुल वैसी लगती है जैसे अर्जुन कपूर आलिया भट्ट की मूवी टू स्टेट की कहानी हो। लेकिन कहते हैं ना, मियाँ बीवी राजी तो क्या करेगा काजी। आखिरकार 5 जनवरी 1975 को दोनों जन्म जन्मांतर के बंधन में बंध ही गए। bollywood में खुद को स्थापित करने के लिए अमरीश ने काफ़ी मेहनत की।
लेकिन वो हमेशा एक बात कहते रहे कि उनकी असली ज़िंदगी में हीरो उनकी वाइफ है। 12 जनवरी 2005 को सिनेमा के क्षेत्र में एक शून्य छोड़कर अमरीश पुरी हमेशा के लिए ही इस दुनिया को अलविदा कह गए। दोस्तों, आपको अमरीश पुरी की कौन सी मूवी लगती है सबसे ज़्यादा अच्छी और कौन सा कैरेक्टर है जो आपको पसंद आता हो? अपनी राय हमको कमेंट में ज़रूर बताएँ।